तो मुझे पता है कि आपको इस मैच की काफी डिटेल्स पता है इंडिया को फॉल ओन करना पड़ा था और मैच को बचाने के लिए द्रविड और लक्षमन ने दू दिन तक मैटिंग की थी आखिर में इंडिया जीती थी लेकिन क्या आप इडिन गार्डन्स की असली कहानी जानते हैं वो कहानी जो नेट्स में सुरू होई थी और माइंड्स में खेली गई थी और एक आईवी लाइन पर जाकर खतम होई थी आज हम डीब डाइव करेंगे इडिन गार्डन्स की 2001 बॉर्डर गवास के ट्रॉफी टेस्ट की एक अनसुनी कहाने जब इंडिया को वान खेले में आउस्टेलिया के हाथों सरमनाक हार मिली थी और आउस्टेलिया जो उस वक्त इन्विंसिवल था सोलर टेस्ट मैचिस लगातार जीच चुका था इंडिया दूसरी तरफ मुस्किल में था अनिल कुमले जो टीम के सबसे एक्सपीरियंस्ट स्पीनर थे स्क्वाड में ही नहीं थे और जो बाकी स्पीनर्स टीम में थे उन्होंने मिलके भी 10 टेस्ट मैचिस नहीं खेले थे हरवजन सिंग जो डिसिब्लिन की वज़े से सस्पेंडेट थे उन्हें सिर्फ सौर अब गांगली के दवापर टीम में वापिस बुलाया गया था दादा ने फेमसली कहा था मैं इस कमरे से तब तक नहीं जाओंगा जब तक मुझे भज्जी मेरे टीम में नहीं मिल जाता लेकिन भज्जी के बेस्ट फिगर भी उस वक्त सिर्फ 3-4-30 थे और इंडिया ने मुंबई टेस्ट सिर्फ 3 दिन में ही कतम कर दिया था और इंडिया एक बर फिर किसी भी इनिंग में 200 रन भी नहीं बना पाई थी गौंगली को गुसे से भड़े मुंबई के क्राउड ने जोड से बू किया था और बिसन सिंग बेदी ने कहा था कि ये मैच इंडियन क्रिकेट का अंत है जब इंडियन टीम का प्लेइन दूसरी टेस्ट के लिए कोलकता लैंड हुआ तो और बुरे हालात होने वाले थे जगवाल सरीनाथ फ्रेक्चर्ड फिंगर के वज़े से मैच के लिए अन्फिट टिकलियर कर दिये गए थे और राहल द्रविड जो टीन के थार्ड मोजट एक्सपिरियनस्ट प्लेयर थे फ्लू से बिमार हो गए उन्हें बैड रेस्ट पर रखा गया फीवर और डिहाइडरिसम से लर रहे थे द्रविड जो हमेशा मैच से पहले प्रैक्टिस करते थे उस मैच में पहली बार बैट को टच कर पाए जब वो एक्चुल में बैटिंग करने उतर रहे थे लक्षमन दूसरी तरफ अपनी डेली नेट प्रैक्टिस के बाद टेस्ट से दो दिन पहले फीजियो के पास गए बैक पेइन की सिकायत करते हुए जब फीजियो ने उनकी बैक देखी तो वो चौक गए लक्षमन की स्पाइन एक तरफ टिल्ट हो गई थी और अगर और ज़्यादा डैमेज होता तो लॉंग टम डिस्विगरमेंट का रिस्क था उन्हीं भी बैड रेस्ट पर डाल दिया तो टेस्ट से दो दिन पहले ना एक्सपिरियंस्ट इस्पीनर ना फास्ट बॉलर और टीम के दो मेंन बैट्समैन कमपलसरी बैडरेस्ट पे ये सच में एक डिजास्टर होने वाला था फास्ट फॉवड टू दे मैच औस्टेलिया ने पहली इनिंग में 445 रन से बनाए इ कहकर कि ये बहुत बोरिंग हो गया है चलो रिलैक्स करते हैं लेकिन जल्दी मैच खतम करके दो दिन एक्स्टरा रेस्ट करने के लालच को देखकर उन्होंने फॉल ऑन दे दिया इंडियन ड्रेसिंग रूम में लक्षमन जो पहले इनिंग सिर्फ एक 50 बना पाये थे उन्ह दुबारा बैटिंग करने उतर रही थी तो सबको लग रहा था कि मैच हाथ से निकल रहा है सचिन तेंदुल कर जल्दी आउट हो गये और स्टेडियम खाली हो गया डे फोर के दिन थोड़े लोग वापिस आए मैच देखने फिर भी जब द्रविड फाइनली बैटिंग कर कोने आए तो स्टेडियम में कबूतर भी नहीं थे लेकिन और स्टेडियन प्लेयर्स ने उनका ताना मार कर स्वागत किया पहले नंबर तीन से नंबर छे अब टीम से ही बाहर हो जाओगे क्या लेकिन द्रविड और लक्षमन ने पूरी मॉर्निंग सेसन में खेला बिना कि सी विकेट गवाये लंच तक द्रविड जो सीवियर मेडिकेशन पर थे और कॉलकता की गर्मी में स्ट्रगल कर रहे थे उन्हें क्रैम साने लगे पेइन अन्बियरेबल था लक्षमन उनसे लगातार बात कर रहे थे ताकि द्रविड अपना फोकस ना खो दे लक्षमन ने भाद में कहा मैंने अपने पूरी करियर में इतनी बात कभी भी पिछ पर नहीं कि जितनी मैंने उस एक सेसन में की जब सेसन खतम हुआ और ड्रेसिंग रूम में वापस आ गये तो किसी ने उन्हें कांगरच लेट तक नहीं किया टीम वैसे ही चुपचाब बैठी रही जैस सब कुछ नॉर्मल हो किसी ने अकनॉलिस तक नहीं किया कि जगमुहन डालमिया ने हर रन के लिए एक हजार रुपे का इनाम अनॉंस किया था किसी ने नोटिस तक नहीं किया कि लक्षमन ने गवास करकर रिकॉर्ड तोड़ दिया था इस टीडियम के बाहर जाने के पूर्ट ले रहे थे अब ज्यादा बॉलिंग फेस करने लगे उन्होंने इंशूर किया कि ना टीम गिरे और ना लक्षमन दिन खतम होने के बाद दोनों बैट्समेन ठक कर बेंच पर जाकर गिर गए उन्हें तुरंत आईवी लगाई गई इस पेसली द्रविड को क्योंकि उनकी डिहाइड्रेशन बहुत ज्यादा हो चुकी थी लेकिन दोनों ने वो कर दिखाया जो लगबग नामुम्किन था पूरा दिन बैटिंग करके ना सिर्फ मैच बलकि इंडिया की इज़त भी बचा ली आखिर में हाँ ये एक बिर्लियन पार्टनर्सिक तो थी लेकिन जो बाद में हुआ उसने इस मैच को सच में स्पेशल बनाया हरवजन सिंग ने हैट्रिक विकेट्स ली और आस्ट्रिलिया को आल आउट कर दिया इंडिया ने टेस्ट जीत लिया फिर सिरीज भी जीती ये क्रिकेट हिस्ट्री का एक सबसे बड़ा कमबैक बन गया लेकिन जो लोग नहीं समझते वो ये है कि दो प्लेयर्स जो गली क्रिकेट खेलने लायक भी नहीं थे उस वक्त उन्होंने अनिमेजनेवल पेन के साथ पूरा दिन बैटिंग किया एक एक बॉल सिर्फ अपने देश के लिए खेला उन्होंने अपने कंदों पर एक पूरी नेशन क के सपने उठाए और उन्होंने उन्हें गिरने नहीं दिया तो ये थी उस टेस्ट की कहानी जो सच में अनसुनी लग रही थी आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें थैंक्यू फोर वाचिन देस वीडियो तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाए और टेक केर